नमस्कार दोस्तों, आज आपको बताऊंगा सीएससी का TDS सर्टिफिकेट कैसे निकालें। जो लोग कॉमन सर्विस सेंटर चला रहे हैं उनका TDS कटता है, वो TDS अपने को रिफंड मिलता है, उसको कैसे करना है, क्या करना है, वो सारा प्रोसेस मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। सीएससी की जो TDS निकालने की जो वेबसाइट है वो मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, ये इसकी मेन वेबसाइट है। इसके बाद में आपको क्या करना है, ये वेबसाइट खुल जाएगी। वेबसाइट खुलने के बाद यहाँ पे आपको अपना पैन नंबर डालना है, ठीक है। पैन नंबर डालने के बाद नीचे C S C S P V का कटा है या सी एस सी एकेडमी का कटा है या वाईफाई चौपाल का कटा है, उसको सिलेक्ट करना है। ज़्यादातर C S C S P V मिलेंगे, बाकी नीचे वाले काम बहुत ही कम मिलेगा या कुछ एक लोग करते हैं। इसके बाद में आपको चारों निकाल लेने हैं, quarter first second third four, चारों क्वार्टर निकाल करके फिर आपको चारों जितनी भी एक साल का जो प्रमाण पत्र है वो आपको जारी हो जाएगा। और वो आप जब इनकम टैक्स की फ़ाइल लगाओगे तो उसके अंदर उसको टोटलिंग कर लेना है, या तो ये ऑटोमेटिक उस चीज़ को काउंटिंग करके अपने आप उठा लेगा। यदि उठाया हुआ नहीं मिले तो आपको यहाँ उसके अंदर ऐड कर सकते हो, मैनुअल कर सकते हो। उसके बाद में यहाँ पे 2019-20 सेलेक्ट कर लेना है और यहाँ पे जो कैप्चर कोड है वो लगाने हैं और आपका सर्टिफिकेट जो है वो डाउनलोड हो जाएगा। ये अमाउंट जो है आपको जो इनकम टैक्स से की जो वेबसाइट है उसके ऊपर इसको लगाना है। जैसे मैं उसकी वेबसाइट बता देता हूँ, ये देखिए, ये इनकम टैक्स की वेबसाइट है। इसके ऊपर आपको ITR की जो फाइल फाइल है उसको लगाना है। यहाँ पे यदि आप नए कैंडिडेट हो तो रजिस्ट्रेशन करना है पहले, और पुराने हो तो लॉगिन कर लेना डायरेक्ट। फॉर पासवर्ड भूल गए हो तो नीचे वाला रीसेट का ऑप्शन दे रखा है, ठीक है। यहाँ पे जैसे लॉगिन करोगे तो यहाँ पे आपका पैन नंबर, यूजर आईडी जो होती है पैन नंबर ही होती है, वो पासवर्ड लगेगा और नीचे आपका कैप्चर कोड लग जाएगा। आप इसको लॉगिन कर लेना। लॉगिन करने के बाद जो भी डिटेल सारी दिखाई देगी उसमें आप फॉर्म अप्लाई कर सकते हो और उसको सबमिट कर सकते हो। अपना TDS जो है वो आपको रिटर्न मिल जाएगा। सूचना अच्छी लगी तो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें। Thank you.